हेलो दोस्तों, क्या हाल चाल? मैं आपका दोस्त सुनील स्वागत करता हूं आपका हमारे चैनल एस के अमेजिंग वर्ल्ड में। दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। दोस्तों, अगर ये वीडियो आप फेसबुक पे देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक और फॉलो जरूर करें। दोस्तों, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं आज की वीडियो।
दोस्तों, cricket का खेल भारत में सबसे ज्यादा पसंद किया जाने वाला खेल है। इस खेल ने भारत को कई बड़े खिलाड़ी दिए हैं जिन्होंने देश का गौरव बढ़ाया है। इनमें से ही कुछ खिलाड़ियों को cricket में अपने अतुल्य योगदान के लिए सरकारी नौकरी भी दी गई है। इस वीडियो में हम भारत के कुछ क्रिकेटरों के बारे में जानेंगे जो सरकारी नौकरी भी करते हैं। धोनी तो यहाँ तक बोल चुके हैं कि जब उनका cricket करियर खत्म हो जाएगा तो वह सेना में नियमित शामिल होकर देश की सेवा जरूर किया करेंगे। नंबर एक, महेंद्र सिंह धोनी। पूर्व भारतीय कप्तान महेंद्र सिंह धोनी को टीम इंडिया का सबसे सफल कप्तान माना जाता है। उन्हें मैदान पर खेलते हुए देखना हमेशा मजेदार होता है। लेकिन इसके अलावा महेंद्र सिंह धोनी का राष्ट्र के प्रति प्रेम केवल cricket तक ही सीमित नहीं है। वह एक प्राउड आर्मी मैन है। वर्ष 2011 में महेंद्र सिंह धोनी को भारतीय टेरिटरी सेना में लेफ्टिनेंट कर्नल बनाया गया था। महेंद्र सिंह धोनी सेना की वर्दी पहनने में बहुत गर्व महसूस करते हैं। वह टेरिटरी सेना की पैराशूट रेजिमेंट में लेफ्टिनेंट कर्नल है। वह अक्सर समय निकालकर अपने देश के लिए सेना में कार्य करते हैं। नंबर दो, सचिन तेंदुलकर। cricket के भगवान कहे जाने वाले सचिन तेंदुलकर को इतिहास का सबसे महान क्रिकेटर माना जाता है। सचिन तेंदुलकर वर्ष 2010 में भारतीय वायुसेना समूह में शामिल हुए। सचिन को तिरासीवें वायुसेना दिवस के दौरान समूह कप्तान के पद से सम्मानित किया गया था। नंबर तीन, कपिल देव। महान भारतीय ऑलराउंडर कपिल देव ने महान क्रिकेटर सचिन तेंदुलकर सहित कई लोगों को उन्नीस सौ तिरासी विश्व कप में अपने ऐतिहासिक प्रदर्शन से प्रेरित किया है। वह पहले भारतीय क्रिकेटर है जिन्होंने विश्व कप ट्रॉफी जीती है। इसके अलावा वह पहले क्रिकेटर हैं जिन्हें वर्ष 2008 में भारतीय सेना में लेफ्टिनेंट कर्नल का पद प्रदान किया गया था। नंबर चार, हरभजन सिंह। सैंतीस वर्षीय दिग्गज फिरकी गेंदबाज हरभजन सिंह टेस्ट cricket इतिहास के सबसे सफलतम स्पिन गेंदबाजों में शामिल हैं। अंतर्राष्ट्रीय cricket में 700 से अधिक विकेट लेने वाले हरभजन सिंह पंजाब पुलिस में डीएसपी भी हैं। नंबर पांच, जोगिंदर शर्मा। टी ट्वेंटी विश्व कप 2007 फाइनल में पाकिस्तान के विरुद्ध आखिरी ओवर डालकर भारत को चैंपियन बनाने के बाद जोगिंदर शर्मा सुर्खियों में आए। हालांकि वह अपना जलवा ज्यादा समय तक नहीं दिखा पाए और जल्द ही टीम से बाहर हो गए। जोगिंदर शर्मा वर्तमान समय में हरियाणा पुलिस में डीएसपी हैं। नंबर छह, केएल राहुल। पिछले कुछ वर्षों में केएल राहुल ने आश्चर्यजनक रूप से भारतीय cricket टीम में अपनी जगह बनाई है और सबसे ज्यादा प्रतिभाशाली खिलाड़ियों में से एक बनकर उभरे हैं। अपने ऑलराउंड खेल के अलावा केएल राहुल भारतीय रिजर्व बैंक में एक सहायक मैनेजर हैं। हाल ही में केएल राहुल को वित्तीय साक्षरता को बढ़ावा देने वाले आरबीआई के विज्ञापन में दिखाया गया था।
नंबर सात, उमेश यादव। भारतीय क्रिकेटर उमेश यादव जो एक दशक पहले कांस्टेबल बनना चाहते थे, अब भारतीय रिजर्व बैंक में सहायक प्रबंधक हैं। उन्होंने kl राहुल के साथ वित्तीय साक्षरता को बढ़ावा देने वाले आरबीआई के विज्ञापन में भी काम किया था। तो ये भारतीय क्रिकेटर आज देश की सेवा भी कर रहे हैं। कुछ लोगों को ऐसा लगता है कि ये सरकारी नौकरी से पैसा भी कमा रहे हैं। तो आपको बता दें कि ये खिलाड़ी सरकारी नौकरी पर जाते हैं तो इनके आने जाने का खर्चा और अन्य भत्ता भी इतना होता है कि अगर ये अपनी जेब से देंगे तो खिलाड़ियों को बड़ा नुकसान हो सकता है। ये खिलाड़ी जीवन भर मेहनत करके खेल में भी एक तरह से देश की सेवा ही करते हैं। जो लोग इनकी मेहनत से जलते हैं तो उनको बता दें कि पहले एक बार खिलाड़ी बनकर दिखाएं, तब आपको मालूम होगा कि ये क्रिकेटर कितनी मेहनत करके इंडियन cricket टीम में शामिल होते हैं। दोस्तों, वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। दोस्तों, मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए मैं आपका दोस्त सुनील लेता हूँ आपसे इजाज़त। Bye bye, take care.